Hello guys, welcome to English learning. तो दोस्तों, हम कई बार इस तरीके के वाक्यों को बोलते हैं कि सोच समझकर उसको उससे बात करनी चाहिए, या फिर सोच समझकर उसने सब कुछ किया है, या फिर सोच समझकर हमें पैसा लगाना चाहिए, या फिर गाइस दोस्तों इस तरीके से कि सोच समझकर आपको वहाँ जाना चाहिए था। तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं सोच समझकर, ठीक है। तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe करिए, लाइक वाले बटन को हिट करिए और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि आपको हमारे वीडियो की रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे। आइए देखते हैं स्ट्रक्चर। सबसे पहले हमें यूज़ करना है सब्जेक्ट, फिर आपका helping verb if require as per tense, फिर आपकी वर्ब आ जाएगी एज पर टेंस, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट, और सबसे लास्ट में हमें लगाना है थॉटफुली, ठीक है। सोच समझकर, इसके लिए हमें सेंटेंस के बाद में क्या यूज़ करना है, थॉटफुली, ठीक है, एज एन एडवर्ब। तो गाइस अगर आपको इस तरीके के और एडवांस स्ट्रक्चर देखने हैं तो हमारी वेबसाइट है english ki Learning डॉट इन, जिस पर कि आपको बहुत सारे एडवांस स्ट्रक्चर मिलते हैं जो कि आपकी डेली कन्वर्सेशन में काम आएंगे, साथ ही ग्रामर की जानकारी भी मिलेगी डिटेल में, ठीक है। आइए देखते हैं वाक्य। सोच समझ कर उसने सब कुछ किया है। कई बार इस तरीके से वाक्य बोलना पड़ता है, भाई टेंशन मतलब सोच समझ कर उसने किया है सब कुछ। तो he has done, क्योंकि यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है तो हैज के साथ हमने थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब लगाई है। He has done everything thoughtfully. Okay, let's see one more sentence. सोच समझकर मैं हमेशा सब कुछ करता हूँ, ऐसा नहीं है कि बस जो कभी भी कुछ भी कर दिया, सोच समझ कर करता हूँ। तो आई ऑलवेज do everything, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है और हमेशा के लिए हमने यूज़ करा है ऑलवेज, तो I always do everything thoughtfully. सबसे हमने सोच समझ कर के लिए थॉटफुली लास्ट में लगा दिया। एक और वाक्य देखेंगे गाइस, सोच समझकर हमें पैसा लगाना चाहिए, ऐसे नहीं कि बिना सोचे समझे कहीं पे भी लगा दिया। तो वी शुड इन्वेस्ट मनी, लगाने का मतलब इन्वेस्ट, वी शुड चाहिए के लिए शुड यूज करा हमने, तो we should invest money thoughtfully, सोच समझकर। तो गाइस आप भी सोच समझकर पैसा लगाओ, इसके लिए हमारी वेबसाइट है फाइनेंस ज्ञान डॉट कॉम, जिसमें कि आपको म्यूचुअल फंड और शेयर मार्केट से संबंधित जानकारी हिंदी में मिलती है, ठीक है गाइस। वाक्य देखते हैं अगला, सोच समझकर आपको उससे बात करनी चाहिए। बेकार आदमी है वो, कई बार इस तरीके से बोलना पड़ता है ना, तो कैसे बोलेंगे गाइस, तो you should talk to him. पहले आपने सेंटेंस बना दिया, सेंटेंस की अंग्रेजी कंपल्सन है इसलिए हमने शुड यूज करा है modal. You should talk to him thoughtfully, सबसे लास्ट में हमने क्या करा, थॉटफुली यूज करा सोच समझ कर के लिए। तो you should talk to him thoughtfully. Let's see one more sentence guys. सोच समझकर आपको वहाँ जाना चाहिए था, वहाँ खतरा हो सकता था या, या वहाँ इस तरीके की परेशानी हो सकती थी, तो आपको सोच समझ कर जाना चाहिए था। कई बार इस तरीके से वाक्य बोलना पड़ता है ना, तो you should go there, compulsion है इसलिए हमने मॉडल यूज करा should, you should go there thoughtfully. तो गाइस होपफुली आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। ये वाक्य आपके लिए, इसके अंग्रेजी में किसी कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। सोच समझ कर मैं वहाँ जाऊँगा, ऐसा नहीं कि आपने बोल दिया चला गया, सोच समझ कर मैं वहाँ जाऊँगा। तो गाइस होपफुली आपको वीडियो पसंद आओगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे कि और लोग फ़ायदा उठा सकें इस बेहतरीन वीडियो का। Thanks for watching, keep watching.